नमस्कार, गुड मॉर्निंग साथियों, utkarshclasses के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त नरेंद्र चौधरी और इस राजस्थान के geography वाले सेशन के अंदर आप सभी का स्वागत करता हूं। सभी को नमस्ते, राम राम और गुड मॉर्निंग। <clears throat> चलो करें सेशन का स्टार्ट। हम राजस्थान की geography यहाँ पे पढ़ रहे थे और इस राजस्थान की geography के अंदर हम लोग जहाँ पे पहुँच गए थे वो हिस्सा हमारा था, हम बात कर रहे थे राजस्थान के भौतिक प्रदेश, यही पढ़ रहे थे हम लोग, राजस्थान के भौतिक प्रदेश वाले चैप्टर को पढ़ रहे थे। और इस भौतिक प्रदेश में हम लोग एक भौतिक प्रदेश वाला पार्ट कंप्लीट कर लिया था और अब हम बात कर रहे थे अरावली को। और इस अरावली वाले की बात करें, सबसे पहले अरावली का हमने इसका सामान्य अध्ययन पढ़ा है, ये पिछले वीडियो के अंदर हम लोग पढ़ चुके हैं। उसके बाद में <clears throat> उसके बाद हम लोगों ने इस अरावली का उपविभाजन किया था और उपविभाजन करने के बाद इसको तीन भागों में बांटा था, उत्तरी, मध्य और दक्षिणी अरावली, और उपविभाजन करने के बाद उसका भी हम लोगों ने अध्ययन किया था। उसके बाद हम बात करें भाई, अगला जो पार्ट आ जाता था उसके बाद हमने बात की थी कि ये जो अरावली है, इस अरावली के अंदर कौन-कौन सी पहाड़ियां व, व पठारों की बात की जाती कि कौन-कौन सी पहाड़ियां व पठार यहाँ पर आ जाता है और इन पहाड़ियों और पठारों को हम लोग पढ़ रहे थे। और शायद यहाँ से कुछ पहाड़ियों और पठारों की चर्चा की बात करें तो बहुत सारी पहाड़ियाँ और पठार हम लोग पढ़ चुके थे। कोई बात नहीं, दोबारा रिवीजन भी हो जाए तो कोई बात नहीं, क्योंकि अपने दिमाग में जो आएगा अपन वो लिखते चल पड़ेंगे भाई, ठीक है। चलो आ जाओ, अब हम बात करें तो अपना हेडिंग आपको लगानी है, हेडिंग आप लोगों ने लगा रखी होगी और वो हेडिंग थी आपकी अरावली की, अरावली की पहाड़ियां हम लोग पढ़ रहे थे, अरावली की पहाड़ियों की बात कर रहे थे। और शायद एक तो हम लोगों ने बात कर ली थी जालोर के बारे में, एक तो हमने जालोर की पहाड़ियों की बात कर ली थी, एक जैसलमेर के अंदर जो त्रिकुट की पहाड़ियां थी उनकी बात कर ली थी, उसके बाद करौली के अंदर जो पहाड़ियां आती हैं उनकी बात कर ली थी, शायद पाली की पहाड़ियों की भी बात कर ली थी, और भरतपुर की बात करें, भरतपुर की भी बात हो गई थी, अलवर की भी हम लोगों ने चर्चा कर ली थी, उसके बाद अलवर के बाद सीकर भी हम लोगों ने पढ़ लिया था, एक हम लोगों ने यहाँ पर झुंझुनू भी हम लोगों ने पढ़ लिया था, और इसके साथ साथ शायद हम लोगों ने अजमेर की बात करें, इस अजमेर की चर्चा करें तो अजमेर भी हम लोगों ने पढ़ लिया था यहाँ से। तो कुछ चीज़ें तो हम लोगों ने यहाँ से पढ़ लिया भाई। सभी को नमस्ते, good morning, good morning, good morning. चलो हाँ आ जाओ। अब बात करें अरावली की पहाड़ियों की बात कर रहे थे। अब देखो और कौन कौन सी पहाड़ियां आ जाती हैं। जैसे हम बात करें यहाँ पर एक आ जाता है बारह की बात करें, किसकी बात करें भाई? बारह की बात करें। और इस बारह के अंदर मुख्य रूप से जो पहाड़ियों का नाम आता है वो कौन सा आता है? उनका नाम आ जाता है भामती की पहाड़ियां। बारह में कौन सी आ जाती है भाई? तो नाम आ जाएगा भामती की पहाड़ियां। तो अब आप लिखोगे बारह के अंदर, उसी प्रकार से लिखेंगे। चलो राजस्थान का मैप बना के करते हैं, ये तो हो गया था ना। आ जाओ अब आगे देखते हैं। ये अपन छोटा सा एक राजस्थान का मैप बना लेते हैं और कहाँ कहाँ पर पहुंच चुके थे वो अब हम लोग यहाँ से देखते हैं। तो यहाँ पर बारह आ जाता है, इधर झालावाड़, कोटा और बूंदी। तो यहाँ पर एक डिस्ट्रिक्ट आता है मेरे भाई, और इस डिस्ट्रिक्ट का नाम क्या आता है? बारह की बात की जाती है। इसका नाम क्या हो गया? बारह की बात की जाती है। यहाँ पर हम बात करें इस बारह के अंदर जो पहाड़ियां आती हैं उनका नाम आ जाता है भामती की पहाड़ियां। यहाँ पर कौन सी पहाड़ियां आती हैं? भामती की पहाड़ियों की बात करें, यहाँ पर भामती की पहाड़ियां आ जाती हैं। एक तो ये हो गई बारह के अंदर कि भाई भामती की पहाड़ियों की हम लोग चर्चा कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट आता है, इस डिस्ट्रिक्ट का नाम आता है भाई बूंदी। यहाँ पे जो जिला आता है, इस जिले की बात करें, इस जिले का नाम क्या आता है? बूंदी। इस बूंदी के अंदर लंबी चौड़ी पहाड़ियां भी आएंगी, आएंगे यहाँ पर बूंदी की पहाड़ियां जिनको बोलेंगे अर्धचंद्राकार पहाड़ियां, उनको अगले भौतिक प्रदेश के अंदर देखेंगे। यहाँ से देखो भाई, यदि बूंदी की बात करें इसके अंदर कौन सी आ जाती हैं, तो यहाँ पर मोटे तौर पर एक तो हम बात करते हैं भाई बूंदी की पहाड़ियों की बात की जाती है। एक तो यहाँ पर आ जाती है बूंदी की पहाड़ियां हम लोग कह देते हैं। इसके अलावा एक यहाँ पर नाम आता है आडावाली की पहाड़ियों की बात की जाती है। कौन सी? आडावाला की पहाड़ियां, आडावाली की पहाड़ियां, आडावाला की पहाड़ियों की भी बात यहाँ पर की जाती है। आडावाला की पहाड़ियां आ जाती हैं भाई। तो आडावाला की पहाड़ियां और बूंदी की पहाड़ियां ये कहाँ पर हैं? इस बूंदी के अंदर आ जाती हैं। चलो जी, हो गई बात यहाँ से। उसके बाद और भी आ जाती हैं क्या, है ना भाई। यहाँ पर इस कोटा, यहाँ से देखो चित्तौड़गढ़, कोटा और झालावाड़ की बात करें, ये जो क्षेत्र आता है, यहाँ पर जो पहाड़ियां हैं इनकी यदि हम बात करें तो इन पहाड़ियों का नाम आ जाता है मुकुंदरा की पहाड़ियां। इनका नाम क्या जाता है? मुकुंदरा हिल्स कहते हैं, या क्या जाएगी नाम भाई? मुकुंदरा की पहाड़ियों की बात हम लोग कर लेते हैं। क्या? मुकुंदरा की पहाड़ियां कह दी जाती हैं। और मुकुंदरा की पहाड़ियां कहाँ पर हैं? कोटा के अंदर भी हैं और झालावाड़ के अंदर भी आ जाते हैं। और इसके साथ साथ एक नाम और भी आएगा जिसका नाम आता है चित्तौड़गढ़। मुख्य रूप से एक नाम कौन सा आएगा? कोटा। तो यहाँ पर मुकुंदरा की पहाड़ियां या मुकुंदरा हिल्स की पहाड़ियां भी आ जाती हैं। ठीक है, ये मुकुंदरा की पहाड़ियां वही हैं भाई। इसी मुकुंदरा की पहाड़ियों की बात करें तो यहीं पर मुकुंदरा राष्ट्रीय अभ्यारण्य, राष्ट्रीय उद्यान है, यहीं पर क्या है, मुकुंदरा राष्ट्रीय उद्यान की बात करें वो यहाँ पर आ जाता है, मुकुंदरा राष्ट्रीय उद्यान। और ये मुकुंदरा राष्ट्रीय उद्यान की बात करें इसी के अंदर आ जाती है आपकी टाइगर प्रोजेक्ट की बात की जाती है, यहीं पर क्या जाती है आपका टाइगर प्रोजेक्ट का नाम भी यहीं पर आ जाता है। ठीक है भाई, चलो जी टाइम हो गया क्लास का, चल रही है बेटा क्लास। तो ये पहाड़ियां हो गई। इसके अलावा और हम बात करें सर और भी आती हैं क्या? हाँ जी, अब देखो एक यहाँ पे जिला आ जाएगा भाई, और इस जिले का नाम आ जाता है जोधपुर। यहाँ पे कौन सा जिला आ जाएगा? जोधपुर की हम बात करें सर, जोधपुर के अंदर कौन कौन सी पहाड़ियां आती हैं, तो जोधपुर की बात करें भाई, एक तो यहाँ पर कौन सी हो जाएगी याद रखना, एक तो आ जाती है यहाँ पर कौन सी पहाड़ियाँ, तो सभी को पता है चिड़िया टूक की पहाड़ियाँ। एक तो कौन सी आ जाएंगी, चिड़िया टूक की पहाड़ियों का नाम यहाँ पर आ जाता है, चिड़िया टूक की पहाड़ियों की बात की जाती है। और ये चिड़िया टूक की पहाड़ियाँ वही हैं, वो पहाड़ियाँ जिन पहाड़ियों के ऊपर क्या बना हुआ है, मेहरानगढ़ दुर्ग की बात करें कि इन्हीं पहाड़ियों के ऊपर क्या स्थित है, तो याद रखना मेहरानगढ़, मेहरानगढ़ दुर्ग की बात करें, ये जो मेहरानगढ़ दुर्ग है ये इन्हीं चिड़िया टूक की पहाड़ियों के अंदर स्थित है। ठीक है, इसके अलावा और हम बात करें इसी जोधपुर के अंदर एक आ जाती हैं भाई मसूरिया की पहाड़ियाँ। एक यहाँ पर कौन सी आ जाती हैं, मसूरिया की पहाड़ियां भी आ जाती हैं। तो चिड़िया टूक की पहाड़ियां और मसूरिया की पहाड़ियां, तो कुछ इनको उतार लो। क्या क्या पढ़ा, जैसे बारह की बात करें तो बारह में क्या हो गई, भामती की पहाड़ियां, यहीं पर शाहबाद उच्च भूमि भी आ जाता है, हॉर्स शू की पहाड़ियां भी आ जाती हैं इसी के अंदर। यहाँ पर हॉर्स शू, वैसे और आगे आए गए, हॉर्स शू की पहाड़ियों की बात करें, हॉर्स शू आ जाती है यहीं पर, हॉर्स शू की पहाड़ियां। ठीक है, फिर बूंदी की बात करें, इस बूंदी के अंदर बूंदी की पहाड़ियां आ जाती हैं। इसके अलावा आडावाला की पहाड़ियां यहाँ पर आ जाती हैं। यदि हम बात करें यहाँ पर कोटा, चित्तौड़गढ़ और झालावाड़ की बात करें तो यहाँ पर मेरे भाई एक सम्मिलित रूप से पहाड़ियाँ आती हैं जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, मुकुंदरा की पहाड़ियाँ, मुकुंदरा हिल्स के नाम से जाना जाता है, जिनमें जहाँ पर क्या स्थित है, मुकुंदरा राष्ट्रीय उद्यान की बात यहाँ पर की जाती है। चलो जी, उसके बाद यहाँ पे जोधपुर का नाम आता है, और ये जो जोधपुर की बात करें इसके अंदर एक तो नाम आ जाता है चिड़िया टूक की पहाड़ियाँ, क्या है इनके ऊपर, इन्हीं के ऊपर आ जाता है मेहरानगढ़ दुर्ग भाई। चलो गौ-, ए, गौरवपाल सिंह बेटा, ए, अपलोड कर दिया, वो दक्षिणी अरावली वाला भाग अपलोड कर दिया है। उसके बाद में इसी के ऊपर मेहरानगढ़ दुर्ग हो गया, और एक इसी जोधपुर में क्या जाती है, मसूरिया की पहाड़ियां यहाँ पर आ जाते हैं। तो उतार लो इसको, फिर चलते हैं आगे, स्क्रीनशॉट ले लो, आगे चलते हैं फिर।
चलें भाई आगे, आगे देखो और कौन सी पहाड़ियां आती हैं सर इसी अरावली के अंदर, देखना भाई, क्योंकि ज्यादातर अपने एग्जाम के अंदर या तो पूछते हैं इनकी चोटियां कहां पर हैं, या पूछते हैं पहाड़ियां और ये पठार कहां पर है, इन्हीं की बात करें तो इसी यहाँ पर एक जिला आता है भाई, इसी रास यहाँ पर एक जिला आता है, इस जिले का नाम आ जाता है राजसमंद। कौन सा जिला आ जाएगा? राजसमंद की बात करें सर, यहाँ पे राजसमंद है और इस राजसमंद में कौन-कौन सी पहाड़ियां आती हैं देखें भाई। इसी राजसमंद की बात करें, जैसे एक तो यहाँ पर क्या आ जाती हैं भाई खमनो, एक तो यहाँ पर दिवेर की पहाड़ियां हो जाएंगी, एक तो यहाँ पर क्या हो जाती हैं दिवेर की पहाड़ियां हो जाती हैं, दिवेर की पहाड़ियां राजसमंद में ही है। और ये भी पता होगा इन्हीं दिवेर की पहाड़ियों से क्या निकलता है, तो इन्हीं दिवेर की पहाड़ियों से कौन सी नदी निकलती है, तो याद रखना कोठियारी नदी की बात करें, ये कोठियारी नदी कौन सी पहाड़ियों से निकलती है भाई, इन्हीं दिवेर की पहाड़ियों से निकलती है। बेटा रिफ्रेश करना कमेंट्स। इसके अलावा और यहाँ पर कौन सी आ जाती हैं, जैसे हम बात करें हल्दी घाटी की पहाड़ियां, कौन सी आती हैं भाई, हल्दी घाटी की पहाड़ियां आ जाती हैं, हल्दी घाटी की पहाड़ियां ये भी कहां पर हैं, आपके राजसमंद के अंदर हैं। नमस्ते भाई नमस्ते। और यहां पर कौन सी आ जाती हैं, जैसे एक बच्चा कह रहा सर खमनोर की पहाड़ियां, तो एक यहां पर आ जाएंगी भाई खमनोर की पहाड़ियों की बात करें, एक यहां पर क्या हो गया खमनोर की पहाड़ियों की बात की जाती है। और इन खमनोर की पहाड़ियों की बात करें, इसके साथ खास क्या आता है, यदि इसकी बात करें इसके साथ खास ये आता है खमनोर की पहाड़ियों के साथ, एक तो यहां से क्या निकलती है, बनास नदी का उद्गम होता है। एक तो यहां से क्या होता है, बनास नदी के उद्गम की बात करें, ये उद्गम कहां से होगा, इन्हीं खमनोर की पहाड़ियों से होगा। और यदि हम बात करें सर इसके साथ साथ कुछ और भी आता है क्या, हाँ कमलेश सैनी, कमलेश आजा भाई। इसके अलावा इसी खमनोर की बात करें तो इन्हीं पहाड़ियों के अंदर याद रखना चेती गुलाब, चेती गुलाब या दसमक गुलाब की बात करें, दसमक गुलाब की बात करें, चेती गुलाब या दसमक गुलाब की यहां पर क्या की जाती है, खेती यहां पर की जाती है। चेती गुलाब या दसमक गुलाब की खेती की बात करें वो यहां पर की जाती है। तो दिवेर की पहाड़ियां, हल्दी की घाटी की पहाड़ियां, खमनोर की पहाड़ियां, इसके अलावा और भी नाम आता है क्या, आता है ना, एक आ जाता है बिजराल की पहाड़ियां, जैसे यहाँ पर अपन बात करें इसी राजसमंद के अंदर एक आ जाते हैं भाई बिजराल की पहाड़ियां। बिजराल की पहाड़ियों की बात की जाए और ये जो बिजराल की पहाड़ियां आ जाती हैं इन्हीं से भी एक नदी निकलती है। बिजराल की पहाड़ियों की बात करें, इन्हीं बिजराल की पहाड़ियों से भी भाई एक नदी निकलती है और उस नदी का नाम क्या आता है? खारी नदी आ जाता है। बनास, डाई और खारी की बात करें, खारी नदी वो जो मिलकर के एक जो टोंक राजमहल की बात करें वहां पर जो त्रिवेणी संगम बनाती है उसकी बात यहाँ पर की जाती है। और ये पूछा भी गया हुआ एग्जाम के अंदर कि बिजराल की पहाड़ियों से निकलने वाली जो खारी नदी है किस अपवाह तंत्र का हिस्सा आता है, क्या किस अपवाह तंत्र का हिस्सा आ जाता है। थोड़ा सा हंस भी लिया करूं क्या, ले भाई हंस लिया करूंगा, है ना। तो बेटा ऐसे तो इसमें कोई ऐसी चीज आती नहीं है ना, आ जाएंगे तो हंस लेंगे, चलो अब हंस हंस के पढ़ा देंगे। तो हो गई बात यहाँ से। तो यहाँ से राजसमंद के अंदर मोटे तौर पे ये तीन चार पहाड़ियां हैं। जैसे एक तो किसकी बात करें, बिजराल की पहाड़ी, दिवेर की पहाड़ियां, हल्दी घाटी की पहाड़ियां और खमनोर की पहाड़ियों की बात करें, ये कहां पर आ गया, इस राजसमंद के अंदर आ गई है। सर दो दिन क्लास क्यों नहीं बेटा, कुछ रीजन हो गया था। आ जाओ भाई, बढ़ू आगे, आगे चलें, आगे देखो, स्क्रीनशॉट ले लो, उतार भी रहे होंगे तो ज़्यादा बढ़िया है। स्क्रीनशॉट कितना लोगे, फ़ोन भर जाएगा थोड़े दिनों के अंदर। क्या मुझे पता है आप फ़ोन में बहुत सारी चीज़ें, नोट्स वगैरह बहुत सारे रखते होंगे तो फ़ोन तो भर जाता होगा ना, तो लिख लिया करो भाई, क्या लिख लिया करो। <clears throat> सर एकदम तबीयत बेटा एकदम बढ़िया है। आ जाओ, उसके बाद और कौन सी पहाड़ियाँ आती हैं उनकी चर्चा करें। जैसे ये हो जाएगा अपना क्या, दोबारा राजस्थान का एक नक्शा बना लेते हैं छोटा सा, ठीक है, समझने के बनाना है, दिलो दिमाग पे मत लेना कि सर ये क्या कर दिया ना, बस अपने को तो समझनी यहाँ से कहानी। देखो जी भाई, हाँ जी, अब यहाँ पर एक जिला आता है, इस जिले का नाम है बाड़मेर। यहाँ पे जिला कौन सा है, बाड़मेर। इस बाड़मेर की बात करें सर, यहाँ पर भी पहाड़ियां हैं क्या? हाँ है ना। और इसके अंदर कौन सी पहाड़ियां आ जाती हैं, तो देखो इस बाड़मेर के अंदर ये इस प्रकार से पहाड़ियां हैं, ये लो जी, इस प्रकार से बाड़मेर में पहाड़ियां ही पहाड़ियां हैं। और इन पहाड़ियों की बात करें तो इनको क्या कहा जाता है, इन बाड़मेर की जो पहाड़ियां आती हैं इनको क्या कहते हैं भाई, इन पहाड़ियों का नाम आ जाता है छप्पन की पहाड़ियां। इनको क्या बोलते हैं, छप्पन की पहाड़ियों की बात की जाती है। और ये छप्पन की पहाड़ियां हैं कहां पर, नाकोड़ा क्षेत्र के अंदर है। तो नाकोड़ा बाड़मेर के क्षेत्र के अंदर जो पहाड़ियां हैं उनका नाम क्या है, छप्पन की पहाड़ियां। और याद रखना छप्पन का मैदान अलग है और छप्पन की पहाड़ियां अलग है। छप्पन का मैदान जो आएगा वो दक्षिण में आएगा, माही नदी के द्वारा निर्मित मैदान, उसकी भी चर्चा करेंगे। और भाई छप्पन की पहाड़ियां, ये जो छप्पन की पहाड़ियां हैं इन इस, इनकी बात करें तो मेरे भाई इन छप्पन की पहाड़ियों से ग्रेनाइट का उत्पादन होता है। यहां से किन का उत्पादन होता है, ग्रेनाइट का उत्पादन होता है और ग्रेनाइट का उत्पादन होने की वजह से ये जो आपकी छप्पन की पहाड़ियां जो आती हैं, इन्हीं छप्पन की पहाड़ियों का एक उपनाम आ जाता है। इनको क्या कहा जाता है? ग्रेनाइट की पहाड़ियां भी कहा जाता है। इनको क्या कहते हैं? अरे ग्रेनाइट की पहाड़ियों के नाम से भी जाना जाता है, पहाड़ियां भी कहते हैं। और वैसे ग्रेनाइट का सर्वाधिक उत्पादन की बात करें तो वो कहां पर है? जालोर के अंदर। ग्रेनाइट सिटी किसे कहा जाता है? जालोर को कहा जाता है। लेकिन छप्पन की पहाड़ियों की बात करें, इनको ग्रेनाइट की पहाड़ियों के नाम से भी जाना जाता है। क्या? इनको ग्रेनाइट की पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। अब देखो ये पहाड़ियां हैं और इन्हीं के यदि हम बात करें तो इन्हीं पहाड़ियों के अंदर दो प्रमुख चोटी आ जाती हैं। एक का नाम तो आ जाता है नाकोड़ा की बात करें, एक तो कौन सा आ जाएगा? नाकोड़ा की बात करते हैं। ये लो भाई नाकोड़ा, यहाँ पर नाकोड़ा हटा के चाहे यहाँ पे सिवाना क्षेत्र भी लिख सकते हो आप, यहाँ पे सिवाना क्षेत्र भी कह देंगे अपन उसको, सिवाना क्षेत्र के अंदर। अब नाकोड़ा इसके साथ समझते हैं, सिवाना क्या है सर? ये इस नाकोड़ा की बात करें ये क्या है, तो नाकोड़ा के साथ याद रखना कि छप्पन की पहाड़ियों में क्या हो जाएगा भाई, छप्पन की पहाड़ियों में, छप्पन की पहाड़ियों में में ऊंचा पर्वत, में ऊंचा जो पर्वत है, इस ऊंचे पर्वत को क्या कहा जाता है? नाकोड़ा पर्वत के नाम से जाना जाता है। तो यहां पर क्या हो जाएगा, एक नाकोड़ा पर्वत है। ये पूछा गया हुआ है कि नाकोड़ा पर्वत कहां पर है, तो मेरे भाई इन छप्पन की पहाड़ियों के अंदर एक ऊंचा पर्वत है और इसे क्या कहा जाता है? नाकोड़ा पर्वत की बात करें। और वैसे नाकोड़ा की बात करें, ये जो नाकोड़ा है इसे क्या कहा जाता है? इस नाकोड़ा की बात करें इसे क्या कहते हैं भाई? इसे कहा जाता है राजस्थान का मेवा नगर। इसे क्या बोलते हैं? नाकोड़ा की बात करें तो इसे कहा जाता है राजस्थान का मेवा नगर कहते हैं। क्या बोलेंगे इसे? राजस्थान का मेवा नगर के नाम से जाना जाता है इसी नाकोड़ा को। और यहाँ पे पर्वत है, नाकोड़ा पर्वत है, और ये छप्पन की पहाड़ियों के अंदर ऊंचा पर्वत आ जाता है। चलो जी, इसके साथ और भी है क्या? हाँ, एक चोटी और आती है सर, उस चोटी का नाम क्या है? तो याद रखना उसका नाम आता है हल्देश्वर। एक चोटी और आती है, पर्वत आता है हल्देश्वर चोटी कह दे, हल्देश्वर पर्वत कह दे, पर्वत भी है और चोटी भी है। हल्देश्वर की बात की जाती है और इसी हल्देश्वर की बात करें तो इसी के ऊपर हल्देश्वर महादेव का मंदिर है। क्या? नदी और झील भी कराऊंगा बेटा, सब कराऊंगा। हाँ जी, तो इसी हल्देश्वर चोटी की बात करें, इसी के ऊपर क्या है भाई? तो यहाँ पर हल्देश्वर महादेव का मंदिर भी है। यहाँ पर क्या स्थित है? याद रखना, यहाँ पर हल्देश्वर महादेव का मंदिर है। यहाँ पर हल्देश्वर महादेव की बात करें, महादेव का मंदिर भी यहाँ पर है। क्या? हल्देश्वर महादेव का मंदिर भी यहाँ पर आ जाता है। एक और बात करें भाई, एक और इसे राजस्थान का, इसी हल्देश्वर की बात करें, इसे राजस्थान का, राजस्थान का मिनी माउंट आबू भी कहते हैं। इसे राजस्थान का मिनी माउंट आबू के नाम से भी जाना जाता है। तो बाड़मेर के साथ कई चीजें पूछी जा सकती हैं। पहला तो ये कि भाई छप्पन की पहाड़ियां कहां पर हैं, छप्पन की पहाड़ियां कहां पर हैं, तो बाड़मेर का जो सिवाना क्षेत्र वहां पर हो जाएंगी। दूसरा, ये छप्पन की पहाड़ियों से ग्रेनाइट का उत्पादन होता है, इसलिए इनको सबको क्या कह दिया जाता है, इनको कह देते हैं मेरे भाई क्या, ग्रेनाइट की पहाड़ियां। और इन्हीं में एक तो पर्वत आ जाता है जिसका नाम क्या आ गया, नाकोड़ा पर्वत का नाम आ जाता है। और ये नाकोड़ा पर्वत छप्पन की पहाड़ियों में ऊंचा पर्वत है। और इस नाकोड़ा की बात करें इसे क्या कहा जाता है, राजस्थान का मेवानगर। और इन्हीं छप्पन की पहाड़ियों की एक चोटी आ जाती है जिसका नाम क्या है, हल्देश्वर। और हल्देश्वर की बात करें तो क्या कहते हैं भाई, यहीं पर हल्देश्वर महादेव का मंदिर है, इसे राजस्थान का मिनी माउंट आबू के नाम से भी जाना जाता है। क्या, मिनी माउंट आबू के नाम से भी जाना जाता है। हो गई बात यहां से क्लियर। अब आगे चलते हैं, उतार लिया यहां से। अब आगे देखो भाई, आगे चलें। देखो दोबारा मैप बनाता हूं, छोटा सा मैप बनाऊंगा, ज्यादा बड़ा नहीं है, ताकि अपने को यहां से कहानियां पूरी पूरी थोड़ी सी इंटरेस्ट बना रहे कक्षा के अंदर। यहां पर एक जिला आता है भाई, और इस जिले का नाम आ जाता है उदयपुर। यहां पे डिस्ट्रिक्ट कौन सा आ गया, उदयपुर की बात करें, यहां पे क्या आ गया भाई, उदयपुर की बात की जाती है। जिला दस सर आपको बहुत बार बोल दिया, क्या कह दिया है जगदीश सर, बेटा दिखाना क्या कह रहा है ये, ये कमेंट दिखाना। हो गया, चल टाइम आउट हो गया, जाने दो जाने दो। हाँ जी, अब देखो उदयपुर की बात करें, इस उदयपुर के अंदर भाई कई नाम चीजें आ जाएंगी। जैसे एक तो हमने पढ़ा था यहां पर लसाड़िया का पठार की बात की जाती है। एक तो इसी उदयपुर में क्या आया था भाई, लसाड़िया का पठार। और इसी उदयपुर में जो जयसमंद झील है इसके पूर्वी भाग के अंदर जो कटा फटा हिस्सा आता है उसे क्या कहा गया था, पठारी भाग है, उसे क्या कहते हैं, लसाड़िया के पठार के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा इस उदयपुर में और क्या क्या नाम आता है, इस उदयपुर में यहां पर एक शब्द आएगा गिरुआ। यहां पे एक शब्द आता है भाई गिरुआ, और ये पूछ ली जाती है कि सर गिरुआ क्या है, तो क्या है भाई गिरुआ, उदयपुर में गोलाकार, गिरुआ का मतलब क्या हो जाएगा, गिरुआ का मतलब है उदयपुर में, उदयपुर में गोलाकार, गोलाकार तस्त्री नुमा गोलाकार तस्त्री नुमा जो कटी फटी जो पहाड़ियां हैं, कटी फटी पहाड़ियों की बात करें, कटी फटी पहाड़ियों की बात करें, इन पहाड़ियों को क्या कहा जाता है? तो इन्हें कहा जाता है गिरुआ। तो उदयपुर में गोलाकार तस्त्री नुमा तेज ढाल वाली जो कटी फटी पहाड़ियां आ जाती हैं उनको क्या कहा जाता है? उनको कहा जाता है भाई गिरुआ के नाम से जाना जाता है। एक यहां पे देखो, एक इसमें नाम आता है भाई मगरा का नाम आएगा। एक यहां पर किसका नाम आता है? मगरा का नाम यहां पर आ जाता है। माकड़ मगरा जिनको हम लोग कहते हैं मगरा। ये मगरा क्या है भाई? तो याद रखना उत्तरी पश्चिमी, किसकी बात करें? उत्तरी पश्चिमी उदयपुर की जो पहाड़ियां हैं, उत्तरी पश्चिमी उदयपुर की पहाड़ियों की बात करें, उदयपुर की जो पहाड़ियां हैं इन्हीं पहाड़ियों को क्या कहा जाता है? इन्हीं को कह दिया जाता है मगरा। तो उत्तरी पश्चिमी उदयपुर की पहाड़ियों को क्या कहते हैं? मगरा के नाम से जाना जाता है। नमस्ते भाई, नमस्ते। ठीक है, तो यहां पर एक तो लसाड़िया का पठार है तो पहले ही पढ़ लिया था, इंपॉर्टेंट उदयपुर से एक तो आ जाता है गिरुआ और एक आ जाता है मगरा। इसके साथ साथ और यहां पर क्या आता है भाई, एक देखो इसी उदयपुर के अंदर एक नाम आएगा देश हरो। एक नाम क्या जाता है? देश हरो। सर ये देश हरो क्या है? देश हरो की बात करें तो भाई इस उदयपुर और सिरोही क्षेत्र की बात करें, यहाँ पे दो पर्वत आते हैं। इस एक तो नाम आता है रागा और एक पर्वत का नाम आ जाता है जरगा। ये रागा का हिस्सा कुछ उदय सिरोही के अंदर आ जाता है। इस रागा के इधर तो क्या आ जाती है? सिरोही की बात की जाती है, और इधर क्या आ जाएगा? उदयपुर। तो इस रागा और जरगा की बात करें जो सिरोही और उदयपुर दोनों के बीच की बात है भाई। और यहां पर, यहां पर क्या है? तो इन दोनों के बीच में यहां पर ये हरा भरा भाग है, क्योंकि यहाँ पे बारिश ठीक ठाक होती है, वन ज्यादा है, तो ये हरा भरा भाग है। इस हरे भरे भाग को क्या कहा जाता है? देश हरो के नाम से जाना जाता है। तो देश हरो क्या हो जाएगा कि भाई रागा व जरगा पर्वत के मध्य, जरगा पर्वत के मध्य, पर्वत के मध्य हरा भरा भाग, हरा भरा जो भाग होगा, इस भाग को ही हम लोग क्या बोलेंगे? देश हरो के नाम से जानते हैं। क्या देश हरो के नाम से जानते हैं? जीतू ठीक है बेटा, देख लूंगा ना। हाँ जी पक्का पक्का, नहीं छोड़ के जाऊंगा, कहीं छोड़ के नहीं जाऊंगा। हो गई बात यहां से। तो ये बात आ जाती है इस उदयपुर के साथ। अब यहीं से थोड़ा सा एक चीज और देख लें, इसी उदयपुर के इधर एक डिस्ट्रिक्ट आता है और इस डिस्ट्रिक्ट का नाम आ जाता है सिरोही। क्या नाम आ गया भाई? सिरोही की बात की जाती है। और इस सिरोही की बात करें तो यहां पर एक नाम आ जाता है भाकर।
यहां पर क्या नाम आता है? भाकर की बात की जाती है। सर क्या है ये भाकर? तो याद रखना, पूर्वी सिरोही की पहाड़ियों का, पूर्वी सिरोही की पहाड़ियों का, पूर्वी सिरोही की जो पहाड़ियां की पहाड़ियों का स्थानीय नाम, की पहाड़ियों का स्थानीय नाम यहां पर आ जाता है। बस ये तीन नाम जो है ना, ये बार बार पूछे जाते हैं। और यदि हम देखें यहाँ पे चार नाम आपको दिखें, गिरुआ, मगरा, देशहरो और किसकी बात करें, भाकर। ये कुछ स्थानीय नाम है और स्थानीय नाम का मतलब हो गया, ठीक है भाई कुमार शर्मा, ओके, ये स्थानीय नाम है। यहाँ की पहाड़ियों की बात करें तो भाकर तो क्या है, पूर्वी सिरोही की जो पहाड़ियां हैं उन पहाड़ियों को क्या बोलते हैं, भाकर। मगरा क्या है, उत्तरी पश्चिमी उदयपुर की पहाड़ियां। गिरवा क्या है, तो उदयपुर में तेज ढाल वाली, तेज ढाल वाली और जो कटीली फटीली और तस्त्रीनुमा जो पहाड़ियां हैं उनको क्या कहा जाता है, उनको गिर, गिरवा कहते हैं। और एक आगे देसरो रागा व गरगा पर्वत के मध्य स्थित हरा भरा भाग क्या कहलाता है, देसरो कहलाता है। तो हो जाए इसका स्क्रीनशॉट, उसके बाद आगे चलते हैं। हाँ बेटा, इनकी पीडीएफ मिलती है, चिंता मत करो, इनकी इसकी पीडीएफ मिलती है। अरे मंजिल यूं ही नहीं मिलती राही को, क्या मंजिल यूं ही नहीं मिलती राही को, एक जुनून सा दिल में जगाना पड़ता है। पूछा चिड़िया से कि घोंसला कैसे बनता है, पूछा चिड़िया से कि घोंसला कैसे बनता है, तो बोली तिनका तिनका उठाना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है। चले यहां से आगे देखो भाई, आगे चलें और सर क्या कौन सी पहाड़ियां आ जाती हैं, तो मैं आपके सामने एक राजस्थान के दक्षिणी भाग का मैप बना रहा हूं। ये दक्षिणी राजस्थान बना लेते हैं एक समझने के लिए, ठीक है, मेरे साथ साथ बनाते चलना। हो गई बात यहां से। और यहां पे एक जिला इस प्रकार से बना लेना भाई, इस जिले का नाम क्या है, बांसवाड़ा। ये जिला कौन सा हो गया, बांसवाड़ा। इधर इस प्रकार से एक जिला दर्शा देना जिसका नाम आ जाए प्रतापगढ़, इसको क्या बोल देंगे, प्रतापगढ़। और यदि हम इधर जो बोल देंगे, इधर जो जिला आ जाएगा इसका नाम क्या आ जाएगा, डूंगरपुर। याद हो जाएगा, बस इतना सा याद रखना है। डूंगरपुर की बात की जाती है, डूंगरपुर समझने के लिए है वैसे डूंगरपुर और इनकी हो गई बात यहां से। देखो अब यहां पर हम बात करें तो इस क्षेत्र में इस प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा का ये जो क्षेत्र आता है, ये मैदानी भाग है, इस बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ के बीच का ये जो इलाका आता है ये कैसा भाग है? मैदानी भाग है। और इस मैदानी भाग को क्या कहा जाता है भाई? इस मैदानी भाग को कहते हैं छप्पन का मैदान। क्या बोलते हैं इसे? छप्पन का मैदान कहा जाता है। इस छप्पन के मैदान की बात करें, इस छप्पन का जो मैदान है ये निर्माण किसके द्वारा किया जाता है? तो याद रखना इसका निर्माण किया जाता है माही नदी के द्वारा। किसके द्वारा किया जाता है? माही नदी के द्वारा किया जाता है। और यहाँ पर इस माही नदी के ये जो किनारे वाले भाग आ जाते हैं, इसी प्रदेश का एक नाम और आता है, इसे कांठल प्रदेश भी कहते हैं। कांठल प्रदेश भी नाम आ जाता है। तो कांठल प्रदेश भी याद रखना, इसी बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ के बीच का जो भाग आता है, ये भाग कौन सा आता है? कांठल बेसिन आता है। उसकी यदि बात करें यहां पर ये जो कांठल बेस है क्या, तो माही नदी के जो किनारों वाला जो भाग आता है, माही नदी के किनारों की बात करें भाई, हाँ जी पक्का पक्का बीएसजी करेंगे कोशिश। तो इस माही नदी के जो किनारे हैं उनको क्या कहा जाता है? कांठल प्रदेश कहते हैं। ठीक है, यदि एग्जाम में, और यहां से कंफ्यूजन क्या होता है, एग्जाम में जब क्वेश्चन आता है ना, कहते हैं कि छप्पन का मैदान, तो एक ऑप्शन होगा बांसवाड़ा प्रतापगढ़, एक ऑप्शन होगा बांसवाड़ा और डूंगरपुर, एक होगा प्रतापगढ़ और डूंगरपुर। तो भाई ऐसी स्थिति के अंदर आ जाए तो करना क्या है आपको? बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ करना है कि सर बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ के साथ ये बात की जाती है। चलो उसके बाद में इस डूंगरपुर की बात करें, यहां का जो क्षेत्र आता है, इस बांसवाड़ा और डूंगरपुर के बीच का जो क्षेत्र आता है, ये थोड़ा सा पठारी भाग आ जाता है। भोमट का पठार पड़ा था और इस भोमट के पठार से होकर के माही नदी जाती है। भोमट का पठारी क्षेत्र यहीं से होकर के माही नदी चली जाती। इसी की बात करें तो यहां पर इसको क्या कहा जाता है, इधर किसको कहा जाता है भाई? मेवल। इसे क्या कहा जाता है? मेवल कहा जाता है। तो भोमट के जो पठारी भाग है, इस पठारी भाग में माही नदी का जो किनारों का जो क्षेत्र आता है उसे क्या कहते हैं? मेवल के नाम से जाना जाता है। उसे क्या बोलते हैं? मेवल के नाम से जाना जाता है। तो डूंगरपुर और बांसवाड़ा के बीच की बात करें, ये तो हो जाएगा मेवल, और इधर वाला भाग हो जाता है कांठल, और यहां से होकर के नदी कौन सी जाती है? माही नदी। इसीलिए इस माही नदी की बात करें, इस माही नदी को क्या कहा जाता है? कांठल की गंगा। इस माही नदी को क्या कहते हैं? कांठल की गंगा कहा जाता है। इस माही नदी को क्या कहा जाता है? मेवल की गंगा कहा जाता है। इसीलिए कहा जाता है क्योंकि यहां से होकर के नदी जाती है। हाँ, इसीलिए कहा जाता है इसको मेवल की गंगा और कांठल की गंगा के नाम से जाना जाता है। हो गई इतनी सी बात, उतार लो इसको भी, फिर आगे चलते हैं। हाँ जी, आगे देखो भाई, चलें आगे।
आगे देखो और सर कौन सी पहाड़ियां यहां पर आ जाती हैं? हाँ जी, और देखें यहां से, इसके अलावा और हम बात करें, ये अपना आ जाएगा क्या? राजस्थान। सर और भी पहाड़ियां हैं क्या? हाँ और भी हैं भाई, जिले तो अभी बहुत सारे बच गए ना, और भी हैं क्या? हाँ और भी हैं। देखो और कौन से आ जाते हैं, जैसे यहां पर एक डिस्ट्रिक्ट आता है जिसका नाम है भीलवाड़ा। यहां पर एक डिस्ट्रिक्ट आता है, जिस डिस्ट्रिक्ट का नाम क्या है भाई? भीलवाड़ा की बात की जाए, इस भीलवाड़ा के अंदर भी पहाड़ियां हैं, हाँ है ना भाई। इस भीलवाड़ा की बात करें, यहां पर भी पहाड़ियां हैं क्या? हाँ है ना भाई। सर कौन कौन से? गुस्से में कैसे हो? हाँ हाँ आ जाओ। देखो जैसे हम बात करें बीजासन का पठार या बीजासन की पहाड़ियों की बात करें, एक कौन सा आ जाएगा भाई? बीजासन की पहाड़ियां कह दें, बीजासन की पहाड़ियां कह सकते हैं। इसी बीजासन की पहाड़ियों के साथ साथ यहां पर बीजासन पर्वत भी आ जाता है। एक भीलवाड़ा में मांडल क्षेत्र भी आता है, तो यहीं पर एक आ जाते हैं मांडल की पहाड़ियां भी आ जाती हैं भाई। यहीं पर क्या आ जाएंगी? मांडल की पहाड़ियों का नाम भी आ जाता है, मांडल की पहाड़ियां। और भी आती हैं क्या? हाँ आ जाती है ना भाई। जैसे हम बात करें इसी भीलवाड़ा के अंदर एक आ जाएंगी किसकी पहाड़ियां? अरे तिरंगा की पहाड़ियां। एक कौन सी पहाड़ियां आ जाएंगी भाई? तिरंगा की पहाड़ियां यहां पर आ जाती। कौन सी हो गई? तिरंगा की पहाड़ियों की बात करें। सर ये तो हो गई यहां पर, इसके अलावा और भी है क्या? हाँ भाई, यहां पर एक जिला आता है जिस जिले का नाम है प्रतापगढ़। यहां पे डिस्ट्रिक्ट कौन सा है मेरे भाई? प्रतापगढ़ की बात करें, इस प्रतापगढ़ में कौन सी पहाड़ियां आती हैं? तो यहां पर आ जाती हैं भंवर माता की पहाड़ियां। यहां पर कौन सी हैं? भंवर माता की पहाड़ियां। और ये भंवर माता की पहाड़ियों की बात करें है कहां पर? अरे छोटी सादड़ी प्रतापगढ़ क्षेत्र से है, जहां से नदी कौन सी निकलती है? जाखम नदी का उद्गम होता है। तो इस भंवर माता की पहाड़ियों की बात करें प्रतापगढ़ से, और यहां से क्या होता है भाई? तो यहां पर याद रखना, यहां से जाखम नदी का उद्गम होता है। क्या होता है? जाखम नदी के उद्गम की बात करें, जाखम नदी का उद्गम कहां से होता है? इन्हीं भंवर माता की पहाड़ियों से होता है। चले और देखो साहब, और भी पहाड़ियां हैं क्या? हाँ, यहां पर आ जाओ, यहां पर एक डिस्ट्रिक्ट आता है भाई, और इस डिस्ट्रिक्ट का नाम आ जाता है जयपुर की बात करें, शायद हुआ नहीं होगा, पढ़ा नहीं होगा ना। जयपुर की बात करें भाई, एक डिस्ट्रिक्ट कौन सा आ गया? जयपुर। इस जयपुर के अंदर भी पहाड़ियां हैं क्या? हाँ भाई, जयपुर के अंदर भी हैं। सर कौन कौन सी आ जाती हैं? जैसे एक तो बात करें बैराठ की पहाड़ियां ही आ जाएंगी भाई। कौन सी पहाड़ियां? बैराठ की पहाड़ियां जयपुर में ही है, और ये बैराठ की पहाड़ियां वही हैं जहां से हमें क्या मिला है? भाब्रू शिलालेख। क्या मिला है? भाब्रू शिलालेख की बात की जाती है, भाब्रू शिलालेख की बात की जाती है। वही है जहां से बैराठ सभ्यता की बात की जाती है। किसकी? बैराठ सभ्यता की बात की जाती है। इसी जयपुर की बात करें तो इसके अंदर भाई मावंडा, मावंडा, यहां पर कौन रहते हैं? मावंडा। अरे कहां चला गया मावंडा? हाँ, मावंडा व नीम खाताना, नीम का थाना की पहाड़ियां, नीम का थाना की पहाड़ियों की बात करें भाई, तगड़ी पहाड़ियां यहाँ पर ये मावंडा और नीम का थाना की पहाड़ियों की बात करें, इन्हीं का ये वैसे ये पूरा पार्ट तो कहाँ पर आ जाता है? ये पार्ट तो आता है माउंडा नीम का थाना तो कहाँ पर है? सीकर के अंदर है। लेकिन माउंडा और नीम का थाना के सारे सारे आगे डावला से होती हुई, और ये पहाड़ियां आगे कहाँ तक जाती हैं? तो ये कोटपूतली तक चली जाती हैं। इधर कहाँ तक अपन बात करें, ये कोटपूतली तक का नाम आ जाता है। तो मा-, म-, मावंडा और नीम का थाना की पहाड़ियों से लेकर के और कोटपूतली तक की जो पहाड़ियां आती हैं वो इसके साथ एक साथ आ जाती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे नीम का थाना तो कहाँ पर है? सीकर के अंदर है, लेकिन माउंडा और नीम का थाना से पहाड़ियां स्टार्ट है भाई, और सीधी पहाड़ियां आगे शाहपुरा कोटपूतली तक चली जाती है, तो वो यहाँ पर हो जाएंगी भाई। आगे देखो, इसके अलावा और भी आ जाती हैं क्या यहाँ पर? जयपुर की बात करें, हाँ एक यहाँ पर हम बात करें, एक आ जाएंगी भाई मनोहरपुरा की पहाड़ियां। मनोहरपुरा की पहाड़ियां कोटपूतली के पास ही है। मनोहरपुरा की पहाड़ियों की बात करें, और ये मनोहरपुरा वही है जिस मनोहरपुरा से नदी निकलती है, कौन सी? मैंथा नदी। यहाँ से कौन सी नदी का उद्गम होता है? मैंथा नदी की बात यहाँ पर की जाती है। मनोहरपुरा की पहाड़ियों से नदी कौन सी जाएगी? मैंथा की बात यहाँ पर की जाएगी। और देखो भाई, हाँ जी चलो, सीकर नहीं हुआ, चलो सीकर भी करा देंगे। तो यहाँ पर बैराट की हो गई, माउंडा की हो गई, मनोहरपुरा की पहाड़ियां हो गई। उसके बाद में एक यहाँ पर आ जाती है नाहरगढ़ की पहाड़ियां।
एक कौन सी पहाड़ियां आती हैं भाई? नाहरगढ़ की पहाड़ियों की बात करें, ये नाहरगढ़ की पहाड़ियां भी कहां पर हैं? इसी जयपुर के अंदर आ जाती हैं। एक यदि हम बात करें इसी जयपुर के अंदर आती हैं काला खो की पहाड़ियां, काला खोह की पहाड़ियां, काला खोह की पहाड़ियों की बात की जाती है। सर ये काला खो की पहाड़ियां कहां से हैं? तो भाई आप में से यदि कोई जयपुर रहा होगा या जयपुर से वो कभी दौसा गया होगा तो जयपुर से दौसा के बीच का जो क्षेत्र आता है वहां की पहाड़ियों की बात करें। किसकी बात करें? जयपुर और किसकी बात करें? दौसा जो है इसके बीच में जो पहाड़ियां हैं उन पहाड़ियों को क्या कहते हैं? काला खो की पहाड़ियां कहते हैं। काला खो की पहाड़ियां ही जयपुर से दौसा जो अपना आगरा जाते हैं उसी रोड के ऊपर आ जाते हैं और पूरा का पूरा पहाड़ी क्षेत्र आता है। कानोता बांध जहां पर हम बात करते हैं, कानोता बांध की बात की जाती है, उसी कानोता बांध की हम बात करें भाई वो यहीं पर आ जाती हैं। और इन्हीं काल काला खो की पहाड़ियों के अंदर यहाँ पर मीणा जनजाति निवास करती है। मीणा जनजाति की बात यहाँ पर की जाती है। इसके अलावा जयपुर के अंदर एक आ जाती है भाई ईगल की पहाड़ियां। एक यहाँ पर कौन सी आ जाती हैं? ईगल की पहाड़ियों की बात की जाती है। एक हो गई भाई ईगल की पहाड़ियां। और बताओ दिखा किसी को पता हो तो शाबाश। ईगल की पहाड़ियां यहाँ पर हो जाती हैं, बैराट की पहाड़ियां यहाँ से हो जाती हैं। और देखो एक अपना जो राजस्थान यूनिवर्सिटी में कोई पढ़ा होगा तो राजस्थान यूनिवर्सिटी की बात करें वो भी पहाड़ियों के अंदर आ जाती है। वो भी कहाँ पर है भाई? पहाड़ियों के अंदर आ जाती है। शाबाश। ये जो ईगल की पहाड़ियां हैं इन्हीं के ऊपर कौन सा दुर्ग है? जयगढ़ दुर्ग है। जयगढ़ दुर्ग की बात करें वो कौन सी पहाड़ियों पर है? इन्हीं इसी ईगल की पहाड़ियों के ऊपर आ जाता है जयगढ़ दुर्ग। हाँ जी, जयगढ़ दुर्ग की बात करें वो इन्हीं ईगल की पहाड़ियों पर आ जाता है। शाबाश। एक बच्चा कह रहा सर हाँ रामगढ़ की पहाड़ियां, ना ना ना, मैं तो राजस्थान यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूं कि राजस्थान यूनिवर्सिटी की बात करें वो कौन सी पहाड़ियों पर आ जाता है। देखो बबाई की पहाड़ियां तो होगी बेटा, सामोद की पहाड़ियां, शाबाश। एक यहां पर हो जाएंगी भाई कौन सी पहाड़ियां? सामोद की पहाड़ियां। एक कौन सी पहाड़ियां हैं? सामोद की पहाड़ियों की बात की जाती है। सामोद की पहाड़ियां भी आ जाती हैं इसी के अंदर, जयपुर के अंदर। सामोद है, चोमू है, अजीतगढ़ है, यहाँ पर सामोद की पहाड़ियां यहाँ पर आ जाती हैं। और एक चलो ये बताओ राजस्थान यूनिवर्सिटी की बात करें वहां पर कौन सी पहाड़ियां आ जाती हैं? तो ये तो हो गई बात यहां से ईगल की पहाड़ियों पे जयगढ़ दुर्ग, काला खो की पहाड़ियां। और इन्हीं काला खो की पहाड़ियों की बात करें तो यहीं पर क्या है भाई? यहीं पर सुरंग भी बनी हुई है। यहीं पर क्या है? सुरंग भी बनी हुई है।
यहीं पर क्या है, सुरंग है। और इस सुरंग की बात करें तो ये सुरंग जो है ये राजस्थान की प्रदूषण फ्री, राजस्थान की प्रदूषण फ्री टनल है, ये प्रदूषण फ्री टनल है, ये प्रदूषण फ्री टनल आ जाती है। चलो जी, हो गई बात यहां से। चिल्ला है का टीला नहीं, नहीं भाई। झालाना डूंगरी, वेरी गुड। एक आते हैं झालाना डूंगरी, एक इसी में कहती है झालाना डूंगरी, शाबाश, ये हो गई, एक नाम आ जाएगा। अरे झालाना डूंगरी की बात की जाती है तो जयपुर में देखो कौन कौन सी आ गई। एक तो काला खो की पहाड़ियां भीलवाड़ा के अंदर तीन हो गई हैं। इसके अलावा इधर प्रतापगढ़ के अंदर आ गई भंवर माता की पहाड़ियां। जयपुर में याद रखना झालाना डूंगरी पूछा जा सकता है। और इन्हीं झालाना डूंगरी के अंदर क्या स्थित है, राजस्थान यूनिवर्सिटी की बात करें, वो राजस्थान यूनिवर्सिटी इन्हीं झालाना डूंगरी की जो पहाड़ियों का क्षेत्र आता है इन्हीं के ऊपर आ जाती है। हाँ, जोबनेर की पहाड़ियां भी ठीक है भाई, आ जाओ। उसके बाद इसी जयपुर की बात करें तो बैराठ की पहाड़ियां हो गई हैं, बैराठ। उसके बाद यदि हम बात करें यहीं पर माउंडा नीमका थाना से लेकर के कोटपुतली तक की पहाड़ियां आ जाती हैं, ये पूरा पहाड़ियां यहाँ पर आ जाती हैं। बीजक की पहाड़ियां यहाँ पर आ जाती हैं, जी पर में बीजक की पहाड़ियां, एक मनोहरपुरा की पहाड़ियां जहां से मैंथा नदी, नाहरगढ़ की पहाड़ियां, ईगल की पहाड़ियां, और इगन ईगल की पहाड़ियों की बात करें तो इन्हीं के ऊपर क्या आता है, जयगढ़ दुर्ग आ जाता है, सामोद की पहाड़ियां और काला खू। तो उतार लो भाई इसको भी, और इसका भी हो जाए स्क्रीनशॉट। हाँ, झालाना डूंगरी, मोती डूंगरी, गणेश डूंगरी, मोती डूंगरी, हाँ चंदबाजी शाबाश, हाँ वेरी गुड भाई, मोती डूंगरी, बीजक की डूंगरी। हाँ जी, चलें आगे, हो जाए इसका स्क्रीनशॉट, उसके बाद आगे चलेंगे भाई। आगे देखो और आगे चलें भाई। अब सर और भी हैं क्या, चलो थोड़ा सा तो और देख लेते हैं, एक दो पहाड़ियां और आ जाती हैं क्या, चल ले, कर लेते हैं चर्चा। पहाड़ियां तो मिल जाएंगी कहीं ना कहीं, ढूंढेंगे तो, अरावली है तो ढूंढेंगे तो पहाड़ियां मिल ही जाएंगी। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, जयपुर, और उसके बाद इधर डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर जिला आ जाता है जिसका नाम है टोंक। किसकी बात करें, टोंक की चर्चा करें तो इस टोंक के अंदर आ जाता है भाई ये टोंक, और यहाँ पर एक नाम और आ जाएगा, मैं दोनों साथ लिख देता हूं, टोंक, और यहीं पर लिख देता हूं मैं एक नाम और, सवाई माधोपुर, सवाई माधोपुर, सवाई माधोपुर, इन दोनों के साथ आ जाती हैं। टोंक और सवाई माधोपुर के साथ की बात करें सर यहां पर क्या आ जाती हैं, तो पढ़ा होगा शिवाड़ सिवाड़ की पहाड़ियां है कि नहीं भाई? सिवाड़ की पहाड़ियां इस टोंक और सवाई माधोपुर की सीमा के ऊपर सिवाड़ एरिया आता है। शिव जी का मंदिर है भाई वहां पर पहाड़ी के ऊपर, और ऐसे गुफा से बना करके और शिव जी का मंदिर बना रखा सिवाड़ के अंदर। तो सिवाड़ की पहाड़ियों की बात करें, ये यहाँ पर आ जाती है। न्यू इसी टोंक में आ जाती है निवाई की पहाड़ियां। इसी टोंक में क्या आ जाती है भाई? निवाई की पहाड़ियों की बात करें, निवाई की पहाड़ियां, हाँ निवाई के अंदर पहाड़ियां हैं भाई, ये मत कह देना कि सर पूर्वी मैदानी भाग है, पूर्वी मैदानी भाग तो है, लेकिन निवाई की बात करें तो यहाँ पर है भाई। I am from Siwar, शाबाश, तो है ना वहाँ पे शिव जी का मंदिर भाई, गया हुआ हूँ मैं, हाँ देखा है। और सफेद एकदम ऐसे लग रहा है जैसे बर्फबारी हो रखी है और पहाड़ियों के अंदर शानदार सा सजा रखा है। चलो जी, तो यहाँ पर निवाई की पहाड़ियां हो जाएगी। और इसी स, इसी सवाई माधोपुर की बात करें, यहाँ पर एक नाम आ जाता है रणथंबोर की पहाड़ियां। एक नाम किसका आता है भाई? रणथंबोर की पहाड़ियों की बात करें, एक यहाँ पर क्या आ जाती है? रणथंबोर की पहाड़ियां यहाँ पर आ जाती है। तो देखो यहाँ पर टोंक और सवाई माधोपुर की सीमा पर तो आ जाती हैं सिवाड़ की पहाड़ियां, टोंक के अंदर निवाई की पहाड़ियां आ जाती हैं, और रणथम सवाई माधोपुर में रणथंबोर की पहाड़ियों की बात करें तो ये यहाँ पर आ जाती है। तो हो जाए भाई इसका स्क्रीन, चलो भाई हो जाए स्क्रीनशॉट। अब उसके बाद आगे चलते हैं। बहुत शानदार है सिवाड़, शाबाश, हाँ बहुत शानदार है भाई, कभी घूमने का मौका मिले तो बहुत शानदार आ जाता है सिवाड़ की बात करें तो। चलो जी, तो ये अपनी कुछ पहाड़ियां जो है ना, ये कुछ पहाड़ियां हम लोगों ने यहाँ पर कर ली हैं। और अब इस अरावली की बात करें, इस अरावली के अंदर अगला जो बात आती है महत्वपूर्ण, वो किसकी आती है? दर्रों को लेकर के आती है। किसकी बात करें? दर्रों को लेकर के। चलो जी, यहां पर अब देखते हैं किसकी बात करें भाई, दर्रों की चर्चा कर लेते हैं कि सर ये दर्रे भी हैं क्या, ये परेशान करते हैं, दर्रों की बात करें। जैसे सबसे पहले हम बात करें, यहां पर नाम लिख देता हूं मैं, राजसमंद की बात करें। किसकी बात करूं भाई? राजसमंद डिस्ट्रिक्ट की बात करूं। किसकी बात करें? राजसमंद डिस्ट्रिक्ट की बात करें। सर यहां पर कौन-कौन से आ जाते हैं? तो भाई इस राजसमंद के अंदर जैसे एक तो आ जाता है हल्दी घाटी दर्रा, एक तो कौन सा आ जाएगा? हल्दी घाटी दर्रा। एक तो कौन सा हो गया? हल्दी घाटी दर्रा। चलो जी और बताओ, एक यहां पर कौन सा हो गया? सररूप घाट दर्रा। एक यहां पर है सररूप घाट दर्रा आ जाता है, सररूप घाट दर्रा। अब देखो यहां पर एक शब्द आया भी है घाट, ये घाट जो है ना ये दक्षिणी अरावली में शब्द आएगा।
तो यहाँ पर हल्दी घाटी दर्रा, स्वरूप घाट दर्रे की बात की जाती है। एक कच्छबली या कांचबली नाम आ जाता है, कच्छबली या कांचबली, कच्छबली या कांचबली, कच्छबली या कांचबली नाम आ जाएगा, कांचबली दर्रे की बात की जाती है। और ये गांव तो चर्चा में रहा होगा, आपको पता ना, कांचबली गांव आया था, शराबबंदी की चर्चा के अंदर रहता है, है कि नहीं आया था? शराबबंदी के चर्चा में था, वो कांचबली की बात की जाती है, वो कांचबली है। तो इसको कई जगह कोई कांचबली बोलता है, कोई कचबली बोल देता है, वो यहाँ पर आ जाती है। सर और भी है क्या? हाँ और भी है। जैसे हम बात करें दिवेर की नाल की बात करें, एक यहीं पर क्या जाती है भाई, दिवेर की नाल आ जाएगी। दिवेर की नाल की बात करें, ये भी कहां पर आ जाएगी? इसी राजसमंद के अंदर आ जाएगी। दिवेर की नाल की बात यहां पर करें। एक जैसे हम बात करें इसी राजसमंद में कामली घाट दर्रे की बात करें, कामली घाट दर्रे की बात करें सर, कामली घाट दर्रा भी कहां पर है? इसी राजसमंद के अंदर है। और हम बात करें साहब यहीं पर गोरम घाट दर्रे की बात करें, गोरम घाट दर्रे की बात करें, ये गोरम घाट दर्रा भी कहां पर है? इसी राजसमंद के अंदर है, ठीक है। और भाई हम्म तो गोरम घाट यहां पर हो गया, कामली घाट यहां पर हो जाता है, जिसके अलावा और बताओ। हाँ, झीलवा की नाल, शाबाश, झीलवा की नाल की बात यहां पर की जाती है। झीलवा की नाल, झीलवा की नाल भी इसी राजसमंद के अंदर आ जाती है, राजसमंद और पाली के साथ आ जाती है। ये राजसमंद और पाली की सीमा पर है। ये किसके ऊपर है? ये राजसमंद और पाली दोनों की बात की जाती है, राजसमंद और पाली के साथ, ठीक है। और यदि राजसमंद और पाली की बात करें, राजसमंद किसमें था ये भी ध्यान में रखना, राजसमंद मेवाड़ का क्षेत्र है, पाली किसका क्षेत्र था? मारवाड़ का क्षेत्र था। तो ये जो दर्रे हैं ये क्या करती है भाई? मेवाड़ को मारवाड़ से जोड़ती है। क्या? मेवाड़ को मारवाड़ से जोड़ती है। हो गई यहां से। चलो जी, तो ये राजसमंद के अंदर कुछ महत्वपूर्ण दर्रे हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। हल्दी घाटी, स्वरूप घाट, कांचबली, दिवेर की नाल, कमली घाट, गोरम घाट, झीलवा की नाल, ये दर्रे यहाँ पर आ जाते हैं। उतार लो, इसके बाद आगे चलते हैं।
और जैसे एक हाथीगुड़ा की नाल भी तो आती है यहीं पर, हाथी गुड़ा की नाल, वो भी तो इसी राजसमंद में आ जाती है। हाथी गुड़ा की नाल की बात करें वो भी यहीं पर आ जाती, तो एक जगह हाथी गुड़ा की नाल की बात कर लेते हैं भाई। चलो आगे, शाबाश। आगे देखो, उसके बाद अगला नाम आता है अजमेर का। सर अजमेर में कौन कौन से हैं, देखते हैं भाई इस अजमेर में कौन कौन से आ जाते हैं। यहां से बात करें तो जैसे अजमेर की बात करें, एक तो आपको पता होगा बर, बर दर्रा है, एक नाम आ जाएगा परवेरिया, ए जाएगा श्योपुर, एक आ जाएगा सुरा घाट। ये चार तो ब्यावर में है। मारवाड़ मेवाड़ की बात करते हैं, मारवाड़ और मेवाड़ की चर्चा करते हैं। किसकी चर्चा? मारवाड़ और मेवाड़ की चर्चा करते हैं। इसके अलावा और कौन से हैं अजमेर के अंदर भाई, बताओ दिखा यहां से। जैसे हम बात करें पीपली, ऐसे तो बहुत होंगे लेकिन अपन मोटे मोटे ही बात करेंगे भाई। पीपली का घाट या पीपली दर्रा, और जैसे उदय खारी दर्रा, एक आ जाएगा जैसे उदय खारी दर्रे की बात की जाती है। एक बच्चा कह रहा है सर देसूरी की नाल, तो देसूरी की नाल में ज्यादातर नाम पाली का आता है, क्योंकि उस देसूरी की नाल से एक नदी निकलती है जिसका नाम है सुकड़ी नदी। गौरवपाल भाई देसूरी की नाल आ जाएगा इसके साथ, लेकिन उसके साथ अपन पाली ज्यादा जोड़ेंगे, पाली ज्यादा जोड़ेंगे क्योंकि वहां से निकलती क्या है, सुकड़ी नदी निकलती है। ठीक है, तो यहां पर कुछ एक दर्रे आगे, बर, परवेरिया, सोपर, सुराघाट, पीपली, उदय खारी। और वैसे देसूरी की बात करें, है ना, याद रखना देसूरी की यदि बात करें ना तो देसूरी के साथ ऑप्शन के साथ जाना पड़ेगा। हाँ, सेंधा घाट, शाबाश, सेंधा घाट आ जाता है एक। हम्म देश वो ऑप्शन के ऊपर निर्भर करेगा ज्यादातर, क्या ऑप्शन पे भी निर्भर करेगा, उस ऑप्शन के साथ जाना पड़ेगा भाई। चलूं आगे, हो जाए स्क्रीनशॉट, आगे देखें भाई। हाँ, घुघरा घाटी आरपीएससी का मुख्यालय, शाबाश, हो गया हो गया भाई। आगे देखो सर, और भी हैं क्या दर्रे? और भी हैं, जैसे डिस्ट्रिक्ट आ जाए, एक डिस्ट्रिक्ट मैं लिख देता हूं भाई उदयपुर, एक कौन सा डिस्ट्रिक्ट लिखूं? उदयपुर। सर इस उदयपुर में कौन कौन से आ जाते हैं? जैसे आथी दर्रा, एक तो कौन आ जाएगा, जैसे आथी दर्रे की बात करें, आथी दर्रा हो गया। जैसे चीरुआ की नाल हो गई, चीरुआ की नाल ये कहां पर है? इसी उदयपुर में है। जैसे फुलवारी की नाल की बात करें, ये फुलवारी की नाल भी यहां पर आ जाती है। जैसे केवड़ा की नाल की बात करें, केवड़ा की नाल की बात करें, ये केवड़ा की नाल भी कहां पर है भाई? इसी उदयपुर के अंदर है। जैसे देबारी दर्रे की बात करें, देबारी, एक देबारी की नाल भी आती है भाई, देबारी की नाल, ये देबारी की नाल भी कहां पर है? इसी उदयपुर के अंदर है। हाँ जी, हो गई बात यहां से। तो केवड़ा, देबारी की नाल, केवड़ा की नाल, फुलवारी की नाल, चीरवा की नाल और आथी दर्रे की बात यहां से की जाती है। चलो जी, इसके साथ साथ अब यहां पर मैं एक डिस्ट्रिक्ट और लिखता हूं भाई। अगला डिस्ट्रिक्ट मैं लिखूं यहां से पाली की बात करें, किसकी चर्चा करें? पाली की। सर पाली के अंदर भी है क्या? हाँ, पाली के अंदर भी है। जैसे देसूरी की नाल की बात करें, किसकी बात करें भाई? देसूरी की नाल, देसूरी की नाल पाली के साथ आ जाती है। यहीं से क्या होती है? सूकड़ी नदी का उद्गम। यहीं से क्या होता है? सूकड़ी नदी का उद्गम यहीं से होता है। एक नाम और आता है सोमेश्वर की नाल, सोमेश्वर की नाल, सोमेश्वर की नाल की बात करें, यह भी किसके साथ आ जाएगी? पाली की नाल आ जाएगी, है ना। पगड़िया की नाल, पगलिया की नाल का भी नाम आ जाता है भाई। ये पगलिया की नाल पाली और राजसमंद दोनों के साथ जुड़ करके आ जाती है, दोनों के साथ जुड़ के आती है पगलिया की नाल की बात करें तो, ठीक है। तो ये पाली के अंदर कुछ यहां पर आ जाते हैं। तो ये हो गई उदयपुर और पाली की बात करें। चलो आगे हो जाए स्क्रीनशॉट, फिर आगे चलते हैं भाई। आगे देखो, उसके बाद एक हम बात करें, कुछ दर्रे आ जाते हैं बूंदी के अंदर भी हैं, कुछ दर्रे जो हैं ये बूंदी के अंदर भी हैं। सर बूंदी में कहा? तो इस बूंदी के अंदर मेरे भाई कुछ पहाड़ियां आती हैं और उन पहाड़ियों को क्या कहा जाता है? बूंदी की पहाड़ियां कहते हैं। उनको क्या कहते हैं? बूंदी की पहाड़ियां। और इन बूंदी की पहाड़ियों की बात करें तो ये इस प्रकार से, जैसे राजस्थान का एक मैप बना दूं यहां पर मैं छोटा सा, ताकि आपको चीजें समझ में आ जाएंगी सर कहां से कैसे क्या हुई। तो यहां पे देखो, इस बारह की बात करें, इस बारह से पहाड़ियां आती हैं इस प्रकार से, ऐसे ये पूरी पहाड़ियां हैं अर्धचंद्राकार। और जब ये कहां पर, इस बूंदी में, यहां पे डिस्ट्रिक्ट है बूंदी, तो जब ये बूंदी के अंदर है इसकी बात की जाती है, कहां पर है? बूंदी के अंदर है, इसकी बात की जाती है। इस बूंदी के अंदर यहां पर कुछ दर्रे आ जाते हैं, इस बूंदी के अंदर यहां पर इसके अंदर दर्रे हैं। कौन कौन से हैं भाई? जैसे एक आ जाएगा रामगढ़ खटकड़ दर्रा, चैलावास दर्रा, लाख, और एक आ जाएगा लाखेरी दर्रा, और एक रामगढ़ खटकड़ दर्रा, रामगढ़ दर्रा, खटकड़ दर्रा, चेलावास दर्रा और लाखेरी दर्रा आ जाएंगे। तो चार दर्रे आ जाते हैं। एक तो आ जाएगा रामगढ़ दर्रा, एक तो यहां पर है रामगढ़ दर्रा, एक है खटकड़ दर्रा, खटकड़ दर्रे की बात की जाती है। एक यहां पर आ जाता है भाई लाखेरी दर्रा, और एक नाम आ जाएगा भाई चेलावास दर्रा। तो इस बूंदी के अंदर ये चार दर्रे आ जाते हैं, रामगढ़ दर्रा, खटकड़ दर्रा, लाखेरी दर्रा और किसकी बात करें, चेलावास दर्रे की बात यहां पर की जाती है। तो ये दर्रे यहां पर आ जाते हैं। तो ये हो गई बूंदी के साथ, ये किसकी बात हो गई, इस बूंदी के साथ। तो भाई ये अपना अरावली वाला जो पार्ट आता है वो हम लोगों ने यहां से पूरा कर लिया है। अरावली के अंदर उत्तरी, दक्षिणी और मध्य की बात की, उसके बाद अरावली की पहाड़ियां और पठार और इस अरावली के प्रमुख दर्रे कौन से आते हैं, इन सब की चीजों की चर्चा हम लोगों ने कर ली है। और अब नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे राजस्थान के पूर्वी मैदानी भाग को। तो मिलते हैं अब कल, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, शुक्रिया मेरे दोस्तों।